कर लिया था तो आज फ़स्टर पर्फेक तेंस इसकी फहचान देख लेते हैं हिंदी की साइन से होते हैं उनके लास्ड में क्या होता है चुका था जुका था चुपी थी छुके थे इस तरीके से देखेंगे आप जो इसके पहचान होगी वो गवे तरह चुक हम अपका आते हैं। इक एक आते हैं, हम करें आता हैं पर्लिट कला। ठीक, एडवांस जो है, वो हम आके की वीडियो में कबर करेंगे, ठीक है, अभी बेसिक पढ़ रहे हैं, ओके, तो अफर्मेटर रूल में देखेंगे इसका तो क्या होगा, subject plus, जैसे present perfect में आपने has had देखा था, उसी तरीके से यहां past perfect में आप देखेंगे had, क्या लगेगी helping had subject plus had plus v3, मतलब word की third form plus object, clear, example के दुरों समझते हैं, जैसे, c had written a letter, ओके, जैसे, चाहे similar हो, चाहे plural, यहां दोनों subject के साथ helping work हम एक ही had यूज़ करने वाले हैं, तो c had written a letter, दूसरे example, they had won the match, चीके, simple simple sentences हैं, जिनको हम समझ लेंगे, बाकी क्या डिक वीडियो से में कवर करेंगे, they had won the match, जैसे, I had done my work, मैंने मेरा काम कर लिया है, या मैंने अपना काम कर लिया, she had written a letter, वो अपना पतलिक चुकी थी, sorry, they had done my work, मैंने अपना काम कर लिया था, है, गलती से बोल गई थी, ओके, तो यह affirmative हो जाएगा, negative की बात करें, तो आते हैं negative sentence में, negative sentence, negative sentence में subject, क्या हो जाएगा, subject, plus had, अदर helping work, plus not, plus V3, work की थर्ड फर्म, plus object, फिक, ले लेते ही, इसी को हम इसका negative है, जिसके she had written a letter, तो इसका negative क्या बन दाएगा, she had not written a letter, इसका बना ले, they had won the match, they had not won the match, ठीक, इसका I had, तो I had not won, sorry, I had done, done my, I had not done my work, यह affirmative था, अब affirmative से हमने इसका negative बना लिया, तो negative में क्या बना, subject, subject के बाद subject, फिर had, helping work, फिर negative word not, उसके बाद V3, और फिर object, यह साले sentences हो जाएंगे, अब आते हैं, इस sentence में, इंट्रोगेटर sentence में, yes, no, type, yes, no, type में सबसे पहले हम, helping word लेंगे, helping word क्या है, had, फिर subject, फिर, अगर negative word है, तो not लेंगे, ही तो छोड़ देंगे, subject plus not, फिर work की third form, plus subject, plus question mark, इसमें, पहले WH word होगा, उसके बाद, पहले WH word होगा, ठीके, फिर subject, फिर, sorry, WH के बाद, helping word हम लेंगे, had, फिर subject, फिर, अगर negative word है, तो not, नहीं, तो छोड़ देंगे, फिर work कौन सी होगे, फिर V3, और यहाँ पर फिर object, और फिर question mark, clear, यह snow type का हो जाएगा, यह WH type का हो जाएगा, clear, इसका example देख लेते हैं, इसका example में, जैसे आभी हमने लिया था, affirmative में, c had written up later, ठीक, तो उसको में बनाएगे, तो had, helping word को हम पहले ले लेंगे, इसका बना रहे हैं, फिर subject c, फिर verb, not, नहीं, हो तो लिखते हैं, नहीं, तो छोड़ देते हैं, had, c written, a later, question mark, जैसे, why, इसका बना लो, had, c, written, a later, ठीक है, तो यहाँ पर confused मत होना, कि डबलो या चोड़ कहां होगा, तो डबलो या चोड़ वाले में, डबलो या चोड़ पहले होगा, उसके बाद helping word आएगी, फिर subject आएगा, और negative word आता है, तो not, यहाँ होगई, जैसे, हाँ ने बताया कि, had, लगाई या, उसके बाद not लगाई या, तो लेकिन, इंट्रुगेटर सेंटेंस में, क्या होता है, helping word पहले लिखते हैं, फिर subject लिखते हैं, उसके बाद not लगाया देता है, clear, तो यह आपका सेंट, यह पाश्य परफेक्ट कम्प्लीट हो गया ठीक, परफेक्ट कम्प्लीट करने के बाद में, हम लोग पाश्य परफेक्ट कांटीनिवर स्टेंस पढ़ेंगे, तो आज हम लोग पाश्य के सारे टेंस खतम कर देंगे, ठीक, तो पाश्य परफेक्ट कांटीनिवर स्टेंस में, क्या होता है, क्या पहचान, इस तरीके से से परफ Trustee continuous Singapore देख stell रहता था रहे थे हिंदी के सेंटेंस के लाज में आता है उससी तरीके से प्रफेट इसमें भी time लिनोट किया रहता है। क्या रहता है? यहाँ पे time को क्या किया होता है? जहां पे time लिए प्लापनुरा देखता है तो subject प्लस आप देखेंगे जहां पर कांटिनियूर्स की बात आती है वहां पर वर्व की फॉर्म की आएंजी में जाता है प्लस अब्जेक्ट प्लस चिंस या फॉर्व प्लस टाइम ठीक है इसमें टाइम को मेंसन किया गया है तो आपको टैंसल लिखना पड़ेगा ग्यूता इसमेड़ जैसे सी और मांताक से अपर ने सिर्व अगरेउस फार्मोल अब इस पर रिख हैं तो गया आप बीन सब्जेक्ट सी आद बीन अपिंग वड़वर प्लेइं ठीक है खेल रही है क्या खेल रही है फुटबॉल शी है बीन प्लेइंग फुटबॉल फॉर एन आवर चीक है यह एन आवर जो है एक घंटा यह पीरियड आप टाइम है अनिश्चे समय से लिए हमने यहाँ पर फार यूज किया है दूसरा एक्जामपल जैसे the girls the girls had been had been learning learning music for several months छीक है several months भी यह भी पीरियड आप टाइम है इसलिए हमने यहाँ पर फार यूज किया है तो subject the girls had been before चाहर है शामपल जाएंगे इस से इस फार्मोला पिस पर रखा या अब आते हैं निगेटिव संटेंस अब आते हैं से अब उससी तरीके से होगा बस इसमें नॉट लागे राद जैसे एंगेशामपल ले इसका जैसे She had not been playing football for an hour. तो निगेटियों में हमें क्या मिल सब्नादा रहता? सिद नॉट यह हो जाएगा. दूसरे एक्जामपल जैसे इसमें कुछ ली करना होता, पर समको निगेटियों रखना होता, तो यह निगेटियों सेंटेंस आपका हो जाएगा. अब आते हैं इंट्रोगेटियों सेंटेंस पर. इंट्रोगेटियों सेंटेंस पर, इंट्रोगेटियों सेंटेंस भी, सबका फार्मूला उसी तरीके से होता है, बस आपको helping work देखना होता है, और यह सारी चीज़ें धिहान रखना होता है, अगर आपको इस तरीके से tense complete हो जाएगा, तो आगे आपको, क्या direct indirect हो गया, active passive ह यह सारी चीज़ें पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी, आसानी से आप समझ जाएगे, ठीक है, अगर यह नहीं समझ पा है, तो वो समझने में बहुत दिक्कत हो जाएगी, तो देखें, इंट्रोगेटियों सेंटेंस इसका क्या है, यह सबसे पहले helping work, subject, being, फिर वी 4, फिर प्लस टाइम, प्लस कॉशन मार्ट, ठीक, इसका एक्जामपल देख लेते हैं, यह सनो टाइप का, तो सनो टाइप में जैसे, had, helping work हमने पहले ले लिया, see, फिर अगर negative word हो तो लिखते हैं, चलो लिख दिया हमने, फिर उसके बाद लेखते हैं, been, had, see, not, been, ठीक है, playing, playing, football, for an hour, ठीक है, plus यह आप लगा जाएंगे question mark, देखें, अगर आप देखें, had से start हो रहा है, मतलब helping work से start हो रहा है, तो समझे यह सनो टाइप वला integrative sentence है, ठीक, तो सबसे पहले हमने had लिख दिया, फिर subject लिख दिया, negative word हो, तो लगाते हैं, नहीं है, तो आप इसके परे लिखेंगे, फिर being लिखेंगे, before हो जाएगा, playing word की first form में ing हो जाएगा, फिर object, उसके पास sincere form में से sincere four लगेगा, तो यहाँ पे period of time है, इसी वज़े से हमने four लगाया, फिर time prevention किया है, वह वर्ड पे आते हैं, तो वह वर्ड पे जैसे हमने ले लिया, when, ठीक, कब से, कब से लड़किया, music सुन रही थी, ठीक है, oh, sorry, why, हम ले लेते हैं, why word, why, मतलब, लड़किया, जो है, हम जो sentence हमने ले ले रखा था, the girls had been learning music for several months, तो उसको अगर हम interrogative में बनाते हैं, वह वर्ड में, तो हम सच्छे पे ले, यह वर्ड हमने ले लिया, एक वह वर्ड तो इसको, उ subject था, the girls, उसके बाद में been लगाएंगे हम, उसके बाद में verb लेंगे, जो था learning, word क्या था, learning, had been learning, object, क्या सुम रही थी, वो सीख रही थी, music, कब से, for several months, चीक है, फिर interrogative sentence है, तो यहाँ पी हाँ, question mark लगाएंगे, यह सारे sentence है, if हो जाए रहा, had seen, had been playing football for and over, yes no type का, wh type का, why had the girls been learning music for several months, question mark, तो यहाँ आपका, fast perfect continuous में complete हो गया, अब future की टेंसल जो बचे हैं, वो आगे टी वीडियो में हम लोग complete करेंगे, ठीक है, अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लग रही हो, तो प्लीज हमारे चानल को like, share और subscribe जरूरूर रहे हैं, बच्ति बचनल को जगों कि अप्यों अच्छी लगई मैं लोग लिए रहा bisa, तो झाल, बचकी हिसा कि लोगकनी अबसे नमरे के सलेख quatre हैं, यहाँ अप्यों को चानल को आप अपिस, एन महाँ हिस अप्रयूरूर रही हीень लोगने हैं, झाल, रही हैं, तो बच्छी हैं, प